स्वागत और अभिनंदन। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपके लिए एक नई सीरीज लाए हैं, संभोग से समाधि की ओर, जो कि संभोग एक दिव्य योग नामक संभोग-काव्य-सूत्र पर आधारित है, जिसके माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि संभोग और विषमभोग में क्या अंतर है। और जब तक तुम इस अंतर को नहीं समझ लेते तब तक कल्याण की बात करना निरर्थक होगा, अवैज्ञानिक होगा, अव्यवहारिक होगा। ये पुस्तक है, इसका ये चौथा सीरीज पन्ना है, बड़ा अच्छा है। विषम भोग को संभोग कहत मिथ्या है प्रचार, संभोग तो कछु और है सज्जन करो विचार। संभोग सुनत कामुक बने लेत नेगेटिव पोज, शब्द अर्थ शाश्वत सदा साधु करता खोज। भाइयों, आजकल आपने बहुत सारी राम कथाएं, भागवत कथाएं या बहुत सारी तकरीरें आपने सुनी होंगी, लेकिन ये जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ आपने पहले से सुन चुका भी है आप लोग, लेकिन ये आगे की कड़ी है, आगे की सीरीज है कि आखिर संभोग है क्या। कहा है कि विषम भोग, जो विषम भोग है, विषम कहते हैं उल्टा, उल्टा भोग। उल्टा भोग माने यहाँ पर जो क्षणिक है, जो टेम्परली है, इम्परमानेंट है, ऐसे को जो तुम एंजॉय करते हो, जो मोमेंट्री है, उसके लिए आप जो एंजॉय करते हैं उसको मैंने विषम भोग कहा है, विषम भोग। और संभोग, विषम भोग को संभोग कहत कि विषम को तुम संभोग कहते हो, ये मिथ्या प्रचार है, ये गलत प्रचार है। संभोग तो कछु और है, सज्जन करो विचार। संभोग सुनत कामुक बने लेत निगेटिव पोज। जैसे तुम संभोग शब्द को सुनते हो तो तुम कामुक बनने लगते हो, निगेटिव पोज बनने लगती है तुम्हारे दिमाग में। निगेटिव पोज वो लिंग और योनि की चित्र बन जाते हैं, सेक्सी सेक्सी सेक्सी। शब्द अर्थ शाश्वत सदा साधु करता खोज। ये जो शब्द है और शब्द का जो अर्थ है, संभोग शब्द है और जो इसका शब्द है, ये बड़े शाश्वत हैं, ये बड़े वैज्ञानिक हैं, ये बड़े प्राचीन हैं, ये नवीन नहीं है। साधु करता खोज। साधु कहते हैं जो सत्य को जानने के लिए, सत्य को पाने के लिए जो प्रयास करता है और प्रयोग करता है, उसे साधु और आप वैज्ञानिक भी कह सकते हैं। वो इनर वर्ल्ड का वैज्ञानिक है, इसलिए उसे साधु कहा गया है। और ये जो भौतिक जगत के प्रयोग करता है, अनुसंधान करता है, इनको वैज्ञानिक कहा गया है। लेकिन दोनों ही अपने अपने क्षेत्र के वैज्ञानिक हैं। यदि आप जानना चाहते हैं तो आपको खोज करनी पड़ेगी। और ये जो पुस्तक है ये अपने आप में संपूर्ण संभोग काव्य सूत्र, पूरा संभोग विज्ञान पर ही आधारित है। आपको सुनने में बड़ा मज़ा आएगा क्योंकि यह संभोग कथा है, यह जीव कथा है, यह हरि कथा है। बहुत सारी कथाएं, राम कथाएं सुनी, कृष्ण कथाएं सुनी, लेकिन तुम्हारे जीवन की व्यथा, प्रॉब्लम, डाउट्स क्लियर नहीं हो रहे हैं, रूट आउट नहीं हो रहे हैं। इसीलिए अब ज़रूरत है तुम्हारे ऊपर बात करने की, तुम्हारे निजी अस्तित्व पे बात करने की। वो संभोग कथा के सौजन्य से बड़े आसानी से आप सुन सकेंगे। बड़ी रोचक है, बड़ी उपयोगी है, बड़ी तार्किक है ये पुस्तक का जो सूत्र है, जो संदेश है। Thank you so much. फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। ओम शांति।